Hello friend, welcome to PRAGATIPATH. मैं Deepali आप लोगों का pragati path पर स्वागत करती हूँ। कैसे हो आप सभी? तो फ्रेंड्स, कैसी चल रही है आप लोगों की preparation? जैसे कि आप सभी को पता है, हमारा इसी मंथ में CTET का एग्ज़ाम है। उससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है कि हमारे चैनल पे हर सब्जेक्ट के PYQs की सीरीज़ चली हुई है, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में इस चैनल से जुड़ें, pragati path चैनल से जुड़ें और बेल आइकन को प्रेस करें। और बेल आइकन को प्रेस करने से क्या होगा, आप लोगों को टाइम टू टाइम इंफॉर्मेशंस पहुंच जाएंगी, प्रोवाइड हो जाएंगी और आप बहुत अच्छे से हर क्वेश्चंस को कवर अप कर पाएंगे, जिससे बहुत अच्छे मार्क्स के साथ CTET क्वालिफाई हो जाएगा आप लोगों का। तो मैथ्स की ये PYQ की सीरीज़ में ये मैथ्स की फोर्टीन्थ क्लास है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, अपना आज का पहला क्वेश्चन लेते हैं इस सीरीज़ का। तो देखिए फ्रेंड, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर संख्याओं और उन पर संक्रियाओं, मात्राओं का मापन आदि का शिक्षण। देखिए मैं आप लोगों को कई बार बोल चुकी हूँ, NCF में से क्वेश्चन 101% आता है, तो प्लीज़ अच्छे से बने रहिए चैनल के साथ। As per NCF 2005, teaching of numbers and operations on them, measurements of quantities etcetera at primary level caters to. गणित शिक्षण के संकीर्ण उद्देश्यों को पूरा करता है, narrow aim of teaching mathematics. गणित शिक्षण के उच्च उद्देश्य को पूरा करता है, higher aim of teaching mathematics. या बच्चे के चिंतन प्रक्रिया के गणितीयकरण के उद्देश्य को पूरा करता है, aim to mathematise the child's thought process. या फिर महत्वपूर्ण गणित शिक्षण के उद्देश्यों को पूरा करता है, aim of teaching important mathematics. तो बताइए आप लोगों के अकॉर्डिंग इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। क्वेश्चन पूछा गया है कि NCF 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर संख्याओं और उन पर संक्रियाओं, मात्राओं के मापन आदि का शिक्षण, इन सबको पढ़ाना क्या करता है? इन सबको पढ़ाना गणित शिक्षण के संकीर्ण उद्देश्यों को पूरा करता है। किसको? Narrow aim of teaching mathematics, गणित शिक्षण के संकीर्ण उद्देश्यों को पूरा करता है। ठीक है फ्रेंड, तो 16 क्वेश्चन का फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा, एकदम राइट हो जाएगा। क्लियर हुआ ना आप लोगों को ये क्वेश्चन? नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, तो देखिए, कक्षा 3 में एक शिक्षक शिक्षार्थियों को 4562 और 728 का योग करने के लिए कहता है। एक शिक्षार्थी प्रश्न के उत्तर में निम्नलिखित से, निम्नलिखित से प्रतिक्रिया करता है। In class third a teacher asked the student to add 4562, मतलब 4562 and 728। A student responded to the question as follows. वो इस तरह से रिस्पॉन्ड करता है इस क्वेश्चन को।
तो देखिए जो बच्चे ने किया, मतलब ये जो बच्चे ने रिस्पॉन्स दिया, ये रिस्पॉन्स क्या दिखाता है हम लोगों को कि उसमें योग के कौशल हैं, स्किल ऑफ एडिशन है बच्चे में, या स्थानीय मान की अवधारणा, कॉन्सेप्ट ऑफ प्लेस वैल्यू, या फिर पूर्ण समूहीकरण के द्वारा योग के कौशल, skill of addition by regrouping, या योग के सही क्रम की अवधारणा, या concept of order property of addition. तो बताइए जिस हिसाब से बच्चे ने ये क्वेश्चन किया है, आप लोगों के अकॉर्डिंग उसने जो रिस्पॉन्ड किया है उसमें क्या है, बच्चे में किस चीज़ की कमी है, ठीक है, किस चीज़ की कमी है। तो देखिए वो प्रॉपर ढंग से इस क्वेश्चन को नहीं लिख पाया, जैसा कि आप लोग देख रहे हो। योग तो वो कर पा रहा है, उसको पता है कि एडिशन तो है, लेकिन वो क्या नहीं कर पा रहा है, उसको प्लेस वैल्यू की नॉलेज नहीं है कि वन, टेंस, हंड्रेड की प्लेस पे किस तरह से मुझे डिजिट्स को प्लॉट करना है। तो बच्चे में किस कॉन्सेप्ट की कमी है, बच्चे में कॉन्सेप्ट ऑफ प्लेस वैल्यू की कमी है, स्थानीय मान की अवधारणा की कमी है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। कक्षा चार की पाठ्यपुस्तक से दी गई निम्नलिखित समस्याओं में से कौन सी बहु अनुशासनात्मक समस्या की ओर संकेत करता है? Which of the following problem from the text book of class fourth refers to multi disciplinary disciplinary problem? Draw the flag of India and identify the number of symmetry in the flag. Bharat के झंडे का आरेख बनाइए और झंडे में सममिति रेखाओं की संख्या की पहचान कीजिए। या फिर draw the mirror image of given figure. दी गई आकृति की दर्पण छवि बनाइए या प्रतिबिंब का आरेख बनाइए। या how many lines of symmetry are there in a given figure. दी गई आकृति में कितनी सममिति सममिति रेखाएँ हैं। या to draw a line of symmetry in a given geometrical figure. किसी दी गई ज्यामितीय आकृति में एक सममिति रेखा खींचना। तो बताइए बहु अनुशासनात्मक मल्टी डिसिप्लिनरी प्रॉब्लम कौन सी होगी इनमें से, जब हम बच्चे को कौन सी प्रॉब्लम दें ये चीज़ देखने के लिए। तो हम बच्चे को क्या बोलेंगे कि भारत के झंडे का आरेख बनाइए, फ्लैग को ड्रॉ करिए और उसमें कितनी सममिति, कितनी सिमेट्री लाइंस उसमें आ रही हैं हमें ये बताइए, है ना। तो एटीन सम का ऑप्शन नंबर वन करेक्ट होगा। Draw the flag of India या फिर दी गई आकृति की दर्पण छवि का आरेख बनाइए, draw the mirror image of given figure. या दी गई आकृति में कितनी सममिति रेखाएं हैं, how many lines of symmetry are there in the given figure. या फिर किसी दी गई ज्यामितीय आकृति में एक सममिति रेखा खींचना।
To draw a line of symmetry in a given geometrical figure. तो देखिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। जब हमें बच्चे को मल्टी डिसिप्लिनरी प्रॉब्लम देनी है तो हम उसे बोलेंगे कि आप फ्लैग ड्रॉ करो और देखो कि उसमें कितनी सिमेट्री लाइंस हैं उस फ्लैग में, ठीक है। तो एटीन्थ का राइट ऑप्शन क्या होगा? एटीन्थ का राइट ऑप्शन होगा option number 1, draw the flag of India and identify the number of lines of symmetry in the flag. Bharat के झंडे का आरेख बनाइए और झंडे में सममिति रेखाओं की संख्या की पहचान कीजिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, नाइनटीन्थ क्वेश्चन पे। निम्न ग्रिड वर्गाकार कागज पर खींचा गया है। The following grid is drawn on a square paper. आप देख सकते हो यहाँ वैल्यू प्लेस की गई है वंस, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड, इस तरह से वैल्यूज़ दी गई है। उन्होंने पूछा है कि इस तरह की जो रिप्रेजेंटेशन है ये क्या दिखाती है आप लोगों को? गिनतारा या अबेकस पर संख्याओं की स्थिति, position of numbers on abacus, या स्थानीय मान की अवधारणा, कॉन्सेप्ट ऑफ प्लेस वैल्यू, या दहाई और इकाई की तुल्यता, equivalence of tens and ones, या फिर गणितीय खेल या फिर मैथमेटिकल गेम। तो बताइए जो इस तरह की रिप्रेजेंटेशन उन्होंने की है ये हमें क्या दिखा रही है? ये हमें स्थानीय मान की अवधारणा दिखा रही है सीधी सीधी, बिकॉज आप लोग इस पिक्चर में देख सकते हो कि यहाँ पर मेन चीज़ ये ही है, है ना, प्लेस वैल्यू दिखाना, this is the main thing in this question. Next question की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटियथ। प्राथमिक स्तर के बच्चे दी गई आकृतियों को उनकी दिखावट के आधार पर वर्गीकृत करने के योग्य हैं। वेन हाइल के अनुसार वे ज्यामितीय के डैश पर हैं, मीन्स कौन से स्तर पर हैं। Children at primary stage are able to classify the given shape based on their appearance. Please यहाँ पे ध्यान से देखिए अपीयरेंस वर्ड को। According to Van Hiele level of geometry they are at, वो कौन से लेवल पर हैं? मानसिक चित्रण स्तर पर, विजुअलाइजेशन पर, विश्लेषणात्मक एनालिटिकल पर, या इनफॉर्मल डिडक्शन अनौपचारिक निगमन पर, या फिर फॉर्मल डिडक्शन औपचारिक निगमन पर। तो बताइए वो कौन सी स्टेज पर हैं? वो देखकर अपीयर कर कर उन लोगों को क्र-, अ, मतलब वर्गीकृत करने योग्य हैं, तो विजुअलाइज मानसिक चित्रण द्वारा। तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर 1 ट्वेंटियथ क्वेश्चन का विजुअलाइजेशन स्टेज। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। हस्तपरख, प्रतिमान, स्थिर चित्र, लिखित प्रतीक, मौखिक और लिखित भाषा, वास्तविक संसार की स्थितियों और संदर्भ अथवा संदर्भ डैश को दर्शाने के 5 तरीके हैं। Manipulative model, statistic pictures, written symbol, spoken and written language, real world situation और context are 5 ways to represent. किसको दिखाने के?
मैथमेटिकल थिंकिंग और आइडिया, गणितीय चित्रण एवं विचार को, या फिर ज्योमेट्रिकल प्रूफ को, ज्यामितीय प्रमाण को, या फिर मैथमेटिक्स करिकुलम को, गणित की पाठ्यचर्या को, या फिर मैथमेटिकल वोकेबलरी को, गणितीय शब्द भंडार को। तो बताइए क्या होगा राइट ऑप्शन? राइट ऑप्शन होगा गणितीय चिंतन एवं विचार। मैथमेटिकल थिंकिंग्स एंड आइडिया को प्रदर्शित करने में हेल्पफुल है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। भाग की अवधारणा पढ़ाने के बाद एक शिक्षक कक्षा कक्ष में गणितीय दीवार का निर्माण करते हैं और शिक्षार्थियों को 48 घंटों में दिए गए कॉलमों में भाग संबंधी कोई दो तथ्य लिखने के लिए कहते हैं। After teaching the concept of division, a teacher created a mathematical wall in the classroom and asked the student to write any two division facts in the assigned columns within 48 hour. देखिए इस तरह की ये लोग बनाते हैं, अंकित, अंकुर, बबीता, बोबी। ठीक है, यह गतिविधि डैश में शिक्षक की सहायता कर सकती है। This activity can help the teacher in शोर मुक्त कक्षा कक्ष वातावरण बनाने के लिए, make the classroom environment noise free, या अगले दो दिनों के लिए शिक्षार्थियों को किसी गणितीय कार्य में व्यस्त करने के लिए, engage the student for next two days in some mathematical work, या प्रत्येक बच्चे को अभिव्यक्ति के एक दूसरे से सीखने के अवसर देने के लिए, giving opportunity to expression to every child and to learn from the each other, या शिक्षार्थियों द्वारा सीखे गए तथ्यों की संख्या का रिकॉर्ड रखने के लिए, keep the record of number of facts learn by the student. तो देखिए टीचर ऐसी एक्टिविटी जब देते हैं तो वो क्यों देते हैं? वो इसीलिए देते हैं ताकि बच्चों को कुछ खोज करने के अवसर उपलब्ध करा सकें, एक दूसरे से कुछ सीखने की अपॉर्चुनिटी प्राप्त कर सकें या उपलब्ध करवा सकें। तो ऑप्शन नंबर थ्री एकदम राइट होगा, giving opportunity of expression to every child and to learn from each other. एक प्रत्येक बच्चे को अभिव्यक्ति के और एक दूसरे से सीखने के अवसर देने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। शिक्षार्थी के गणितीय निष्पादन अवरोधन के साथ संबंधित चाक्षुष स्मृति अवरोध का संभावित संकेतक है। Possible indicator pertaining to visual memory barrier hampering with learners mathematical performance is. गणित संबंधी तथ्यों के संधारण में अयोग्यता और समय बता बिताने में कठिनाई, difficulty in retaining mathematical facts and difficulty in telling time. संख्या रेखा का प्रयोग करने में कठिनाई, difficulty in using number line, या एक क्रम में गणना करने में कठिनाई, difficulty to count on within a sequence, या छोटे परिचालनों के साथ व्यवहार करने में कठिनाई।
Difficulty in handling small manipulation. तो देखिए, शिक्षार्थी के गणितीय निष्पादन अवरोधन के संबंधित के साथ संबंधित चाक्षुष स्मृति अवरोध का संभावित, चाक्षुष का मतलब क्या होता है, देखने से रिलेट ना, तो क्या होगा, गणितीय संबंधी तथ्यों के संधारण अयोग्यता और समय बिताने में कठिनाई, difficulty in retaining mathematical facts and difficulty in telling time. Next question को देखते हैं। एक शिक्षक कक्षा तीन में निम्नलिखित कार्डों का वितरण करता है, मीन्स डिस्ट्रीब्यूट करता है, एंड बच्चों को समान आकृतियों को मिला का मिलान करने के लिए कहता है। A teacher in class third distributed the following cards and asked the children to match the same shape. इस तरह की शेप्स देख सकते हो आप, किसी में ट्रायंगल है, किसी में स्क्वायर बना हुआ है, किसी में रेक्टेंगल भी बना हुआ है। तो इस तरह के जो खेल है उनका ऑब्जेक्टिव क्या है, उद्देश्य क्या है। कक्षा कक्ष के वातावरण को व्यस्त और आनंददायक बनाना, make the classroom environment engage and joyful, या विभिन्न अभिविन्यासों में समान आकृतियों की पहचान करने में बच्चों की मदद करना, help children to recognise same shape in different orientation, या आँख हाथ के समन्वय को बढ़ाना, एनहांस आई हैंड कोऑर्डिनेशन, समानता और सर्वांग समता की अवधारणा विकसित करना, या फिर develop the concept of similar similarity and congruency. तो देखिए थर्ड क्लास का बच्चा है, उसके अकॉर्डिंग आप क्या आंसर करोगे, सबसे बेस्ट आंसर होगा कि डिफरेंट डिफरेंट शेप को रिकॉग्नाइज़ करना और उन्हें आपस में मिलाने में हेल्प करना। तो ऑप्शन नंबर टू एकदम करेक्ट होगा, help children to recognise same shape in different orientation. जैसे कि किसी में ट्रायंगल ऐसे बना है, कि, किसी में ऐसे बना होगा, किसी में स्क्वायर ऐसे बना है, किसी में स्क्वायर ऐसे बना होगा। तो इस तरह से कि बच्चा हर फॉर्म में पहचान जाए कि ये ट्रायंगल ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, जियो बोर्ड किसके शिक्षण का प्रभावी साधन है? Geo board is an effective tool to teach. आधारभूत ज्यामितीय अवधारणाओं जैसे किरणें, रेखाएं या कोण, basic geometrical concept like rays, lines and angles, या ज्यामितीय आकृतियाँ और उनकी विशेषताएं, geometrical shapes and their properties, द्विविमा and त्रिविमा आकृतियों में अंतर, difference between through D two D and three D shapes, या सममिति की अवधारणा, सिमेट्री का कॉन्सेप्ट। तो देखिए जियो बोर्ड तो आप सबको पता है कि किस लिए हेल्पफुल होता है, तो बताइए। वो बेसिकली ज्योमेट्रिकल शेप और उनकी प्रॉपर्टी के लिए या उनको जानने के लिए हेल्पफुल होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। कक्षा कक्ष में गणितीय भाषा में निपुणता को निम्नलिखित क्रम में समस्याओं को प्रदर्शित करने के द्वारा बढ़ा, पढ़ाया जा सकता है। Proficiency in mathematical language in classroom can be enhanced by presenting the problem in the following sequence. किस सीक्वेंस में हम इसको बढ़ा सकते हैं? एवरीडे लैंग्वेज या मैथम मैथमेटाइज सिचुएशन लैंग्वेज पे जाएं, फिर लैंग्वेज ऑफ मैथमेटिकल पे जाएं, then problem solving, symbolic language, symbolic language use करें या language of mathematical problem solving या मैथमेटाइज सिचुएशन लैंग्वेज या everyday language. Everyday language, language of mathematical problem solving, mathematise situation language या symbolic language. Language of mathematical problem solving, mathematise situation language या सिंबॉलिक लैंग्वेज या एवरीडे लैंग्वेज। तो बताइए किस तरह से हम इसको कर सकते हैं। तो देखिए, हम अपनी एवरीडे की लैंग्वेज के बाद मैथमेटाइज सिचुएशन लैंग्वेज पे जाएंगे, then language of mathematical problem solving, then तब उसके बाद हम सिंबॉलिक लैंग्वेज पर जाएंगे। ठीक है, स्टार्टिंग हम किससे करेंगे? अपनी रोज़मर्रा की भाषा से। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। गणित में प्रक्रमण संबंधी प्रवाह पूर्णता का अर्थ है नियमों, सूत्रों का और कलन विधियों, कलन गणित का ज्ञान होना और परिशुद्धता, लचीलेपन एवं निपुणता के साथ उनका क्रियान्वयन होना। Procedural fluency in mathematics implies knowledge of rules, formula और algorithm and implementing them with accuracy, flexibility and efficiency. तो गणित में लचीलापन डैश की ओर संकेत करेगा। मैथमेटिक्स में फ्लेक्सिबिलिटी होना क्या दिखाएगा, क्या फ्लेक्सिबिलिटी है, किस में हो सकती है। समान प्रकरण से विभिन्न प्रकार की समस्याओं का समाधान करने की योग्यता, ability to solve different type of problem from the same topic, या समान निपुणता के साथ अंक गणित और ज्यामिति की समस्याओं का समाधान करने की योग्यता, ability to solve problem from arithmetic and geometry with same efficiency, या एक से अधिक उपागमों का प्रयोग करते हुए एक खास प्रकार की समस्या का समाधान करने की योग्यता, ability to solve a particular kind of problem using more than one approach, या परिशुद्धता के साथ समस्याओं का समाधान करना और सभी चरणों को लिखने की योग्यता, ability to solve problem with accuracy, writing all step. तो देखिए फ्लेक्सिबिलिटी का मीनिंग क्या होता है कि चेंज आता रहना, कुछ बदल बदल कर करना। तो हम एक से अधिक मतलब उपागमों का यूज़ कर सकते हैं एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, वो ही फ्लेक्सिबिलिटी मैथ्स की क्लास में होगी। तो option number third, ability to solve a particular kind of problem using more than one approach, एक से अधिक उपागम का प्रयोग करते हुए एक खास प्रकार की समस्या का समाधान करने की योग्यता।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। एक बच्चा मानसिक रूप से 27 प्लस 38 को 65 के रूप में परिकल्पित, परिकलित करता है। जब उसे योग करने के अपने तरीके बताने की व्याख्या करने के लिए कहा जाता है तो वो रिस्पॉन्ड करता है कि उसने थर्टी, उसने कहा कि 38 40 के पास है, इसीलिए 27 प्लस 40 67 है, उसमें से 2 माइनस किया तो 65 आ गया। A child mentally calculated 27 plus 38 as 65. When he asked to explain his method of addition, he responded that 38 is near to 40, so 27 plus 40 is 67. If I if I want to get 65, then I remove 2 from it. The strategy of addition is, योग की यह युक्ति कौन सी है? डायरेक्ट मॉडलिंग, प्रत्यक्ष प्रतिरूपण, रीग्रुपिंग, पूर्ण समूहीकरण, कंपनसेटिंग, प्रतिकारी या इंक्रीमेंटिंग, संवर्धी कारक। तो देखिए ये कौन सी युक्ति है? ये है प्रतिकारी या फिर कंपनसेटिंग। ठीक है, तो third option is the right option. Next question पे चलते हैं। मानसिक गणित संबंधी गतिविधियां महत्वपूर्ण हैं क्योंकि यह निम्नलिखित में से किसी एक के अवसर उपलब्ध कराती है। जो मेंटल मैथ की एक्टिविटीज़ होती हैं इंपॉर्टेंट होती है because they provide a chance to. मानसिक संगणना संबंधी प्रक्रियाओं का विकास क्योंकि शिक्षार्थी तेज गति से संख्याओं के परिकलन के बीच संबंधों की पहचान करने की कोशिश करते हैं। Develop mental computation procedure as the students try to identify the relationship between numbers और फास्ट कैलकुलेशन। पेपर पेंसिल का उपयोग करते हुए कक्षा में प्रक्रियाओं को सीखने में निपुणता प्राप्त करना। Master procedure learn in class using paper pencil या फिर कलन विधि एल्गोरिथम को सीखने में निपुणता प्राप्त करना और कम समय में अधिक संख्याओं में समस्याओं का अभ्यास करना। Master algorithm learn and practice more number of problem in less time. तो परिकलन में परिशुद्धता के साथ उनकी गति को बढ़ाने और परीक्षाओं में उनके निष्पादन में निष्पादन में मदद करना। Develop their speed with accuracy for calculation and help to remove performance in examination. Question पढ़िए। मानसिक गणित संबंधी गतिविधियां महत्वपूर्ण हैं क्योंकि ये किस तरह, किसकी अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करवाती हैं? तो ये आपके develop mental computation procedure as the students try to identify the relationship between number and for fast calculation. मानसिक संगणना संबंधी प्रक्रियाओं का विकास क्योंकि शिक्षार्थी तेज गति से संख्याओं के परिकलन के बीच संबंधों की पहचान करने की कोशिश करते हैं।
तो ऑप्शन नंबर वन क्या होगा, एकदम करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। प्राथमिक कक्षा का एक बच्चा संख्या, संक्रिया चिन्हों, सिक्कों एवं घड़ी की सुइयों में अंतर स्थापित नहीं कर पाता। यह तथ्य इंगित करता है कि इस बच्चे को निम्नलिखित में किस परिक्षेत्र में प्रॉब्लम है। A child of primary class is not able to differentiate between number, operation, symbols, coins and clock hands. This indicate that the child has a problem regarding auditory memory, श्रवण स्मृति, वर्किंग मेमोरी, प्रक्रिया स्मृति, विजुअल प्रोसेसिंग, दृश्य स्मृति, सॉरी दृश्य प्रकमन या लैंग्वेज प्रोसेसिंग, भाषा प्रकमन। तो बताइए बच्चे को कौन सी प्रॉब्लम है? बच्चे को विजुअल प्रोसेसिंग, दृश्य प्रकमन की प्रॉब्लम है। तो देखिए फ्रेंड, आज के लिए इतना ही। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइए आप लोगों के कितने इसमें से राइट हुए, कितने आप लोग सही अटैम्प्ट कर पाए। हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करने के लिए ये हमारा लिंक है और हमारे PRAGATIPATH के टेलीग्राम के ग्रुप से जुड़ने के लिए भी आप लोगों को लिंक प्रोवाइड किया गया है। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। थैंक यू सो मच हम लोगों के साथ बने रहने के लिए। Thank you so much for your support.